स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में भौतिक विज्ञान के उन प्रश्नों के लिए वीडियो लेके आ रहे हैं जो कि आपके विभिन्न एक दिवसीय परीक्षाओं में बार-बार पूछे गए हैं और इसके लिए ये सातवां भाग होगा। मतलब कि इसके छः भाग हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है और आपको उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। सब्सक्राइब करिए study4jobs चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो ये वीडियो शुरू करें उससे पहले आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। चलिए आपको बताते हैं कि मतलब कि ये टेस्ट कैसे देना है, इसलिए कि आप इसे खुद भी दे पाएँ और इसके लिए आपको लिंक मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो देखिए, टेस्ट देने के लिए आपको लिंक इसी वेबसाइट का मिलता है study4jobs.in। यहाँ पे आने के बाद आपको इस तरह का सेक्शन मिलेगा। इसे आप अपने दोस्तों में शेयर भी कर पाएंगे बड़े ही आसानी से और शेयर करेंगे तो उससे फ़ायदा ये होगा ताकि आप जान पाएंगे कि किसकी तैयारी ज़्यादा बेस्ट है। तो यहाँ से आप शेयर करिए और परीक्षा देने के लिए आपको यहाँ से शुरुआत करना होता है। तो इसे शुरू करने के लिए आपको स्टार्ट क्विज पे क्लिक करना होता है। यहाँ पे देखिए आपको एक समय मिल रहा है। इस पूरे क्विज सेशन को कंप्लीट करने के लिए आपको लगभग तेरह मिनट का समय मिल रहा है। अब आपको जाना होगा नीचे और क्योंकि आपका समय शुरू हो चुका है तो आपको अपना जो भी उत्तर होगा कमेंट करके बताते रहना है। पहला क्वेश्चन है कि एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप निम्न में से किसकी बनी होती है। कुल मिला के ये बताना होता है कि जो चिप यूज बनाया जाता है कंप्यूटर के लिए या फिर किसी भी परिपथ के लिए वो किस चीज़ का होता है। तो यहाँ पे हम दो सेकंड रुकेंगे ताकि आप अपना उत्तर हमें कमेंट करके बता दें। तो ये होता है सिलिकॉन का। और यहाँ पे देखिए आपको चेक करने का बटन मिलेगा। अगर आप चेक करते हैं और अगर आपने सही उत्तर दिया होगा तो यहाँ पे करेक्ट का रिजल्ट आता है। तो इस तरह आप खुद भी दे पाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें। अगला क्वेश्चन है कि प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने के लिए कौन सी युक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो ये होता है रेक्टिफायर। चलिए चेक करते हैं और देखिए ये भी बिल्कुल सही है, रेक्टिफायर होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे और ये होगा क्वेश्चन नंबर तीसरा। अगला क्वेश्चन है कि अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं किस चीज़ के। तो ये बनाए जाते हैं इस्पात के। चेक करते हैं तो देखिए ये भी बिल्कुल सही है। पढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है कि चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है, ये बताना है आपको और कई बार ये परीक्षाओं में पूछा जाने वाला सवाल है। तो ये होता है गॉस। तो चलिए चेक करते हैं। देखिए ये भी बिल्कुल सही है। अगर आप ऊपर जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आपका टाइम चल रहा था और आज की इस वीडियो में हम physics gk का सातवां सेट प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो यहाँ पे और भी सेट ऑलरेडी अपलोड किए गए हैं, आप जाइए और वहाँ से खुद भी इस तरह का टेस्ट दीजिए। आगे बढ़ें तो पांचवा प्रश्न है कि शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित होती है वह किस रूप में होती है।
तो ये होती है रासायनिक ऊर्जा के रूप में। बात हो रही है शुष्क सेलों की, और ये बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है कि बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए जो साधन हम यूज करते हैं घरों में, वो बोर्ड में लगा होता है, उसे क्या कहते हैं? तो देखिए इसे हम कहते हैं रेगुलेटर। रेगुलेटर आपने देखा होगा, इससे हम जो पंखा होता है उसकी स्पीड को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। तो चेक करते हैं और ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पे हम दो से तीन सेकंड रुक रहे हैं ताकि आप अपना उत्तर हमें कमेंट करके बताते रहिए कमेंट बॉक्स में। फैराडे का नियम किस नियम से संबंधित है? ये है क्वेश्चन आपका और ऑप्शन आपके स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। तो जो फैराडे का नियम है इलेक्ट्रोलाइसिस से रिलेटेड है और चेक करते हैं, देखिए ये भी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन कि निम्न में कौन विद्युत अचुंबकीय है? तो ये है तांबा। बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन कि चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर के बीच के कोणों को क्या कहते हैं? तो यहाँ पे चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर की बात हो रही है, तो इसे कहा जाता है चुंबकीय दिक्पात। और देखिए ये भी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? तो ये है ऑक्सीजन। देखिए अगर आपको नहीं पता तो यहाँ पे साइड में जो आपको चेक करने का बटन मिलता है उसे भी आप दबाते हैं तो आपको पता चल जाता है। अगला क्वेश्चन और ये होगा ग्यारहवां कि निम्नलिखित में से कौन एक अनुचुंबकीय पदार्थ है? तो अभी अभी पहले आया था ये क्वेश्चन दूसरे फॉर्मेट में, तो अचुंबकीय की बात हो रही है तो ये है पीतल। अगला क्वेश्चन कि भौतिकी में चतुर्थ आयाम का परिचय किसने दिया है? चतुर्थ आयाम का परिचय, तो देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, अपना उत्तर कमेंट करके बताइए। तो ये दिया गया था आइंस्टीन के द्वारा। अब जब हमने लगभग 12 क्वेश्चन मतलब कि आधा क्वेश्चन कर लिया है, अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि समय कितना बचा है। आप ऊपर जाएंगे तो देखेंगे कि लगभग 8 मिनट 35 या फिर 33 सेकंड बचा है, मतलब काफ़ी पर्याप्त समय है, आपको आराम से हल करना चाहिए। और आप लोग अपना क्वेश्चन काउंट करते रहिए कि आपने कितना क्वेश्चन सही बताया है, और जब वीडियो ख़त्म होगी तो हमें कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन है कि रडार का आविष्कार किसने किया था? तो जो रडार होता है जिससे हम मतलब कि ये पता कर सकते हैं कि कोई भी विमान या फिर कोई भी इस तरह का कोई भी चीज़ कहाँ पर है, कितनी दूरी पर है, क्या है, तो इसका जो आविष्कार है किया गया था रॉबर्ट वाटसन के द्वारा। और देखिए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन की पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी?
तो पॉजिट्रॉन की खोज की गई थी एंडरसन के द्वारा और ये भी बिल्कुल सही है। अगर आप यहाँ पे गलत करेंगे तो यहाँ पे जो नीचे करेक्ट लिख करके आ रहा है वो इनकरेक्ट लिख करके आएगा। अगला क्वेश्चन है कि चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? तो देखिए जो चुंबकीय सुई होती है वो नॉर्थ और साउथ में हमेशा टिकती है। उसको आप अगर मतलब कि एक रस्सी से लटका दें तो वो हमेशा जो उसका सिरा होगा वो नॉर्थ में चला जाएगा और जो उसका टेल होगा वो हमेशा साउथ में रहेगा। अब इसका प्रयोग कंपासों में किया जाता है, खास करके ऐसे लोग जिनको दिशा का ज्ञान नहीं रहता है, अगर वो कोई ट्रेलर है अगर जंगल में या फिर जो समुद्री यात्रा करना है तो इस तरह में दिशा पता नहीं चलती, तो इसीलिए इसका यूज होता है। तो यहाँ पे सही उत्तर होगा उत्तर। और अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन पदार्थ चुंबकीय है? अब चुंबकीय तो आपको पता ही होगा जिसमें चुंबक के गुण है, तो ये है निकिल। देखिए, और इसे हम चेक करते हैं तो बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन और ये है सत्रहवां। और वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले जो लोगों ने अभी तक इसे लाइक नहीं किया है ज़रूर लाइक कर दीजिए। आपको बता दें कि इस तरह के ढेर सारे सेशन हमने ऑलरेडी अपलोड किया है और अगर आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाते हैं तो आपको वो सारी वीडियो मिल जाएंगी। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत मोटर कौन से सिद्धांत पे काम करता है? तो ये है फैराडे का नियम और ये भी सही है। अगला क्वेश्चन, और इस समय हम अठारहवें क्वेश्चन पे हैं। आपको हर एक क्वेश्चन के लिए एक पॉइंट मिलता है। तो अठारहवां क्वेश्चन है कि विद्युत चुंबक बनाने के लिए सामान्यतः कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? तो जो विद्युत चुंबक होता है उसके लिए या तो आप लोहा कहिए, इस्पात कहिए, नर्म लोहा कहिए, यही सब आपको ऑप्शन मिलते हैं। तो यहाँ पे लोहा ऑप्शन है तो लोहा ही सही होगा और ये सही है। अगला क्वेश्चन और ये है उन्नीसवां कि निम्नलिखित में से कौन सा धातु अर्धचालक की तरह ट्रांजिस्टर में प्रयोग किया जाता है? क्योंकि जो मतलब चालक के लिए यूज होता है वो सिलिकॉन होता है, चांदी होता है, लेकिन यहाँ पे अर्धचालक की तरह बात हो रही है धातु का, तो ये होता है जर्मेनियम। और देखिए सही है। अगला क्वेश्चन कि नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किस रूप में होता है, क्यों होता है? तो भारी जल मतलब कि ये एच टू ओ ना होकर के डी टू ओ होता है, ड्यूटेरियम का होता है, क्योंकि जो हाइड्रोजन होता है उसके तीन, तीन होते हैं, one H one, one H two और वन एच थ्री। तो यहाँ पे जो भारी जल होता है इसमें सेकेंड वाला यूज होता है ड्यूटेरियम वन एच टू। तो यहाँ पे जो भारी जल होता है इसका प्रयोग होता है नाभिकीय रिएक्टर में, सबसे पहले तो ये जान लेना चाहिए। और इसका प्रयोग होता है मंदक के रूप में। मंदक का मतलब क्या है कि मतलब कि जब हम किसी भी जो क्रिया है उसकी स्पीड को स्लो कर दें तो उसे हम मंदक कहेंगे। इसका उलट होता है एक त्वरक। तो त्वरक में क्या होता है, त्वरण में क्या होता है कि मतलब कि कोई भी उसकी स्पीड को बढ़ा दे, इनिशियल बूस्ट दे, मतलब कि उसको जैसे कि कोई भी गाड़ी दो किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रही थी उसको पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से कर दे तो वहाँ पे होगा त्वरण। लेकिन अगर मंदक की बात करें तो मंदक उसका उलट है। कोई भी गाड़ी आठ किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से चल रही थी, अगर वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से चलने लगी तो इसकी स्पीड कम हुई है, तो यहाँ पे मंदक होगा। उसी तरह जो नाभिकीय रिएक्टर होता है उसमें भारी जल का प्रयोग मंदक के रूप में होता है ताकि जो परमाणु रिएक्शन होता है उसे हम कंट्रोल कर सकें। तो यहाँ पे ग्रेफाइट का भी यूज होता है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में तो आपसे भारी जल के बारे में ही पूछा गया है। तो बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है कि कुलीज नलिका का प्रयोग क्या उत्पन्न करने के लिए किया जाता है? तुरंत अपना उत्तर कमेंट करके बताते रहिए। तो यहाँ पे हम उत्पन्न करते हैं एक्स रे किरणें। एक्स रे किरणें के बारे में आपने सुना होगा, देखा होगा। अगर मतलब कि हड्डी में कोई भी फ्रैक्चर हो जाता है शरीर के अंदर तो हम एक्सरे करवाते हैं। और एक्सरे से एक क्वेश्चन और बनता है कि एक्सरे मतलब कि इनमें से किसको नहीं भेद सकता, तो वहाँ पे ऑप्शन हड्डी भी होता है। तो आप जान लीजिए कि जो एक्सरे होता है वो हड्डी को नहीं पार कर पाता है, वो केवल मांसपेशियों को, मांस को, ब्लड को ही पार कर पाता है। और इससे आसानी से पता चल जाता है कि फ्रैक्चर कहाँ पे है। तो इसका सही उत्तर होगा कुलीज नलिका का प्रयोग एक्सरे उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। और अगला क्वेश्चन कि ट्रांजिस्टर के सविच-, सविरचन के लिए कौन से वस्तु का प्रयोग किया जाता है? कुल मिला के ये समझिए कि मतलब कि उसमें किसका यूज किया जाता है ताकि मतलब कि सही से जो पावर है उसका लेन देन हो सके। तो ये होता है ट्रांजिस्टर में पूछा जा रहा है, तो ये होगा सिलिकॉन, तो सही है। और बढ़ते हैं तेईसवां क्वेश्चन पे। तो अब आपको बताना है कि सिलिकॉन क्या है, और यहाँ पे आपको ऑप्शन भी मिलते हैं चार। तो देखिए जो सिलिकॉन होता है यह एक सेमीकंडक्टर होता है, और चेक करते हैं ये भी बिल्कुल सही है। और ये है चौबीसवां क्वेश्चन। देखिए ये क्वेश्चन आ ही गया कि एक्सरे किसको पार नहीं कर सकती। ये वाला क्वेश्चन अभी हम आपको बता रहे थे एक्सरे के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है तो हमें याद था। तो इसके लिए हमने आपको बताया हड्डी, और हड्डी का मतलब यहाँ पे अस्थि ही है, तो ये बिल्कुल सही है। अब बढ़ते हैं आज के अंतिम क्वेश्चन के समय, और सभी लोग अपना उत्तर कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपने इन 25 प्रश्नों में से कितना क्वेश्चन सही किया है। ईमानदारी से कमेंट करके बताइए। क्वेश्चन है कि माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था?
तो ये तो सबको पता होगा, ये किया गया था ग्राहम बेल के द्वारा। तो यहाँ पे देखिए हमने 25 क्वेश्चन कवर कर लिया है। अब आपको क्विज समरी पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि यहाँ पे आपको कह रहा है कि फिनिश क्विज, लेकिन फिर भी आपके पास एक मिनट का समय बच चुका है, तो आपको अब फिनिश क्विज पे जाना होगा। क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ हम और आपको दिखाने वाले हैं। जब आप फिनिश क्विज पे करेंगे तो इस तरह आपको रिजल्ट मिलेगा कि मतलब कि एवरेज लोगों का रिजल्ट कितना आ रहा है, आपका रिजल्ट कितना आया है, ये बता रहा है योर स्कोर। अब यहाँ पे आपको नीचे जाना होता है। यहाँ पे देखिए हम इस वेबसाइट में पहले से लॉगिन थे, इसलिए हमारा नाम यहाँ पे लिख रहा है। लेकिन अगर जब आप लॉगिन नहीं रहेंगे, क्योंकि आप पहली बार इसे यूज करेंगे, तो यहाँ पे आपसे नाम पूछा जाएगा और आपसे ईमेल आईडी पूछा जाएगा। आप अपना नाम और ईमेल आईडी यहाँ पे इंटर करिए और आपने जो भी मतलब परीक्षा दिया होगा, जितना भी आपका रिजल्ट आया होगा, यहाँ पे इस लिस्ट में ऐड कर दिया जाएगा। यहाँ पे ये नहीं है कि आप इसको दोबारा नहीं दे सकते, आप जितनी बार चाहें उतनी बार इसे दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो बेस्ट करेगा उसका नाम सबसे ऊपर होगा। तो इस तरह यहाँ पे अपना नाम और मतलब कि जो भी आपका ईमेल आईडी है ज़रूर इंटर कीजिए। अगर आप फिर से देना चाहते हैं तो आप रीस्टार्ट पे जाके फिर से दे सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप यहाँ पर भी कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, या फिर इस यूट्यूब वीडियो के नीचे भी कमेंट कर पाएंगे। तो ज़्यादा जानकारी के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। आशा है कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। साथ ही में आप ये भी कमेंट कर सकते हैं कि आपने इन 25 प्रश्नों में से कितना सही किया। इस तरह के और भी टेस्ट उस वेबसाइट पे अपलोड है, तो ज़्यादा जानकारी के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें। तो इसी तरह की वीडियो सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.